So what's up everybody, welcome back to another video. और आज की वीडियो में बहुत सारी चीज़ें बात करनी है, बहुत सारी चीज़ें जो मेरे से रिलेटेड हैं और बहुत सारी जो चीज़ें जो आप सभी से रिलेटेड हैं या फिर जो मैंने सीखी पिछले कुछ एक डेढ़ हफ्ते में, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो आज की वीडियो में यही सब कुछ हम बात करेंगे। सबसे पहले तो पिछले एक डेढ़ हफ्ते दो हफ्ते से मैं बहुत ही ज़्यादा बिजी चल रहा था, इतना ज़्यादा बिजी चल रहा था कि मेरे को लैपटॉप खोलने का भी टाइम नहीं मिल रहा था, ना ही अपना कैमरा उठाने का टाइम मिल रहा था। तो अब मेरे को टाइम मिला है, I utilize it the most. और मेरे को बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन में लिखा कि भाई और लंबी वीडियोस बनाओ, थोड़ी और लंबी वीडियोस बनाओ, थोड़ा और ज़्यादा एक्सप्लेन करो। तो I try to stretch it out, थोड़ी सी लंबी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा, अराउंड दस मिनट दस मिनट के आसपास, क्योंकि आ, थोड़ा एक्सप्लेन करके आप सारा कुछ बताते हैं। मैंने सोचा थोड़ी क्रिस्प होगी तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, बट let's explain it. बाकी पिछले कुछ दिनों से मैं ओरिएंटेशन पे और बाकी नए दोस्तों से मिलने में, मैंने मीटअप भी रखी थी एक, जो कि मैंने Instagram और फेस Facebook और यूट्यूब पे भी पोस्ट किया था कि भाई सब आना, और बहुत सारे लोग आए और बहुत सारे लोगों से मिला मैं। इतना अच्छा लगा मेरे को मिलके। Almost fifty five to sixty लोग जो थे, स्टूडेंट्स जो थे मेरे को मिले। कुछ मेरे को कॉलेज के अंदर मिले, कुछ मेरे को बाहर मिले गेटवे टर्मिनल। और इतना अच्छा सब कुछ लगता है यार मिलके। अगर मेरे को मिलो तो ज़रूर हाय ज़रूर बोला करो यार। कई बारी मेरे को पता भी लग जाता है but I can not approach कि भाई कोई ऑकवर्ड ना हो जाए या कोई ना चाहता हो उस टाइम मेरे से बात करना, पर मैं उसके पास चला जाऊँ। तो आओ मेरे को हाय ज़रूर बोलो। और अगर कभी भी अपनी वीडियो या फ़ोटो हम साथ में खिंचवाते हैं तो उसको मेरे को Instagram पे भेज दिया करो। बाकी रियल स्ट्रगल जो अभी आजकल जो चल रही है वो बहुत ही ज़्यादा Canada में टाइम की भी चल रही है। Real struggle is all about कि यार जब हम आते हैं कॉलेज के अंदर तो कॉलेज में हमें फील होता है कि यार हमें पढ़ाई करनी है, उसके बाद हमें काम करना है। उसके बाद कई लोग सोचते हैं कि यार हम अपनी हॉबीज़ भी करेंगे, जैसे खेलना हो गया, फुटबॉल हो गया, तो हमें हॉबीज़ के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता। बाकी इंडिया से कई लोग सोच के आते हैं कि हम इन Canada आके बहुत बहुत ज़्यादा अमीर हो जाएंगे। नहीं, ये बात बिल्कुल ही गलत है, बिल्कुल ही ज़्यादा गलत है। क्योंकि जब आप यहाँ आते हो आपको दो हज़ार डॉलर मिलते हैं, जिसका आप यूजुअली एक लैपटॉप खरीद लेते हो पाँच सौ छः सौ डॉलर का। बाकी आप रेंट देते हो अपने दो महीने का, जो कि अराउंड अगर आप ब्रैम्पटन में आए हो तो अराउंड सात सौ डॉलर के आसपास होगा। अगर आपका रेंट एक महीने का साढ़े तीन सौ है, जो कि आज के उसमें फिक्टिशियस अमाउंट है, बहुत ही सस्ता अमाउंट है। थ्री फिफ्टी में बहुत कम लोग शेयरिंग में रूम देते हैं। बाकी हर बंदा जो है फोर फिफ्टी फाइव हंड्रेड में आजकल शेयरिंग में रूम दे रहा है। और ब्रैम्पटन के रेट्स बहुत ज़्यादा बहुत बहुत ज़्यादा हो गए हैं, तो इनको कंट्रोल भी करना बहुत मुश्किल हो रहा है। तो साढ़े चार सौ चार सौ is the normal rate sharing में। और जब आप अपना रूम लेते हो तो वो छः सौ साढ़े पाँच सौ छः सौ सात सौ के आसपास पड़ जाता है।
बहुत बहुत एक्सपेंसिव होता है जो। और बाकी जब आप आते हो तो आप उस सारी चीज़ों में पड़ जाते हो। फॉर एग्जांपल आपने RENT दिया, आपने अपना रूम लिया तो सेवन हंड्रेड फर्स्ट मंथ का, सेवन हंड्रेड सेकेंड मंथ का आपको पे करना है, फोर्टीन हंड्रेड प्लस आपने अपना एक लैपटॉप भी लिया पाँच सौ छः सौ रुपये का, पाँच सौ छः सौ डॉलर का। तो पाँच सौ छः सौ डॉलर जब आपके पास दो हज़ार सारे के सारे उड़ जाते हैं, then how will you eat food और हाउ आप कैसे सब कुछ करोगे, तो वो सारी बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ जाती हैं। और पहला साल जो है वो इतना ज़्यादा मुश्किल से जाता है। पहला साल भी नहीं कहूँगा मैं, एक्चुअली कहूँगा पाँच या छः महीने पहले के, क्योंकि you do not have any Canadian experience, तो आपको JOB मिलने में भी थोड़ा सा मुश्किल होता है, जो आपको JOB नहीं मिल पाती। एंड उसके बाद आपको, क्योंकि आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं होता, तो ये सारा कुछ हेल्प करता है बाद में आने के बाद। एंड uh, तो स्टार्टिंग में स्ट्रगल होती है, it's not like you will have to, आपको बहुत सारा कुछ ईजी हो जाएगा, नहीं, आप आपको यहाँ के स्ट्रगल ही करनी है। स्टूडेंट Canada में भी और इंडिया में भी हर जगह स्ट्रगल ही करता है, then you have to struggle. आप वर्क परमिट में भी आए हो या फिर पी आर पे आए हो, कुछ टाइम आपका बहुत ज़्यादा स्ट्रगल वाला टाइम रहता है। You have to work on low wages, बहुत ही ज़्यादा सस्ती वेजेस पे काम करते हो, which you do not deserve, you deserve deserve a lot more. But फिर भी इंडिया के हिसाब से जो कि चौदह डॉलर बहुत बहुत ज़्यादा होती है। तो struggle is real, hashtag struggle is real, you have to have to struggle hard. Canada में आके कोई भी आपको माला नहीं पहनाएगा। कई लोग ये सोचते हैं भाई, मेरे को कई स्टूडेंट्स ने बताया कि भाई मैंने तो सोचा था Canada आके मेरी लाइफ बदल जाएगी, काफ़ी दोस्त मिले कि भाई मेरे को तो लगा Canada आके लाइफ बदल जाएगी, बहुत ईजी हो जाएगी। ईजी नहीं होती मेरे भाई, और ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाती है। जितना इंडिया में स्ट्रगल करते हो उससे ज़्यादा यहाँ पे स्ट्रगल करते हो। स्ट्रगल टाइम थोड़ा कम होता है बट it is present, क्योंकि you will have to struggle कहीं पे भी आप हो। बाकी और सारी अच्छी चीज़ों पे आ जाते हैं। तो मैं जो बिज़ी चल रहा था, सबसे बात करी, आप सबसे बात करी, यूट्यूब पे भी मैंने काफ़ी कुछ किया, फेसबुक पे भी मैंने कुछ पोस्ट्स करी। हम ना, हमारा कम्युनिटी ग्रुप है इंडो इंडो Canadian कम्युनिटी, वहाँ पे जाकर ज्वाइन करो। अगर किसी को भी कोई हेल्प चाहिए होती है तो वहाँ पे हम हेल्प करते हैं। एंड बाकी यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE और लाइक तो कर ही दो, एंड Instagram पे भी जाके फॉलो करो at the rate Luvraj Tyagi. आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना, SUBSCRIBE करना तो बिल्कुल भी मत भूलना, और stay connected, stay love, bye bye.